shree shivay namastubhyam. देव दीपावली। जी हाँ, कार्तिक महीने की जो पूर्णिमा तिथि आती है उस दिन आ, कहा जाता है देव दीपावली। जी हाँ, जिस प्रकार दीपावली का महत्व होता है उससे कई हजार गुना प्रभावशाली होती है देव दीपावली। देव दीपावली के दिन में माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना की जाती है और गुरुजी पंडित जी ने कुछ ऐसे उपाय बताए, इन उपाय को कर कर आप माँ लक्ष्मी को अपने घर बुला सकते हैं। हमेशा माँ लक्ष्मी आपके घर में वास करेगी। साथ में गुरुजी ने विवाह के लिए, कर्जा मुक्ति के लिए, अन्य मनोकामना के लिए अलग अलग उपाय बताए हैं। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। स्वागत है moditiofficial चैनल पर। अच्छा, सब लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा था कि दीदी पच्चीस छब्बीस नवंबर की देव दीपावली है कि सत्ताईस नवंबर की है। तो पहले हम ये समझ लेते हैं कि जो देव दीपावली है वह 26 नवंबर के दिन रविवार के दिन दोपहर में चार बजे के बाद से लगेगी। जी हाँ, दोपहर में चार बजे के बाद से लगेगी और 27 नवंबर यानी सोमवार के दिन दोपहर दो बजे तक ही रहेगी। तो जो उपाय शाम के समय करना है वह उपाय आप रविवार के दिन करिएगा और जो उपाय सुबह के है वह उन उपायों को आप यानी सो, अपने सोमवार के दिन कीजिएगा। साथ में जो लोग kartikmass के पूर्णिमा का व्रत रखते हैं वह व्रत आप 27 तारीख के दिन रखेंगे यानी सोमवार के दिन रखा जाएगा। साथ में हम मैं आपको बता दूंगी कौन सा उपाय सुबह करना है और कौन सा उपाय शाम को करना है। चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में shree shivay namastubhyam हर हर महादेव अवश्य लिखिएगा। पहला उपाय, इस उपाय को करना है आपको रविवार के दिन। जी हाँ, यानी कि 26 तारीख के दिन। इस उपाय को करने से आपके घर में धन संपदा में वृद्धि होगी। जी हाँ, धन संपदा में वृद्धि होगी। माँ लक्ष्मी जी हमेशा आपके घर में विराजमान रहेगी। आपकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी। तंगी, पैसों की जो तंगी होती है वह दूर होगी और कर्जों से आपको मुक्ति मिलेगी। साथ में अगर आप सोच रहे हैं कि हम यह कार्य इस साल पूरा कर लें क्योंकि पैसों की कमी के कारण हमारा यह कार्य नहीं हो पा रहा है, तो वह कार्य भी आपका अवश्य पूरा होगा ही होगा। क्या करना है आपको, शाम के समय पांच दीपक तैयार करना है लंबी बाती के तेल के। ठीक है, तेल ले ले या फिर आप घी भी ले सकते हैं, आप जो ले सकते हैं आप भर लीजिएगा दीपक के अंदर, पर दीपक लंबी बाती के लेना है। पांच दीपक के अंदर आप सुनते जाइए क्रम वाइज कहाँ कहाँ रखना है। देखिए, एक दीपक आपको रखना है किसी भी वृक्ष के नीचे। जी हाँ, आप चाहे बेलपत्री के नीचे रख सकते हैं या पीपल के वृक्ष के नीचे या आंवला के वृक्ष के नीचे, आप किसी भी वृक्ष के नीचे एक दीपक आपको रखना है। ठीक है, दूसरा दीपक आपको रखना है तुलसी की क्यारी में। जी हाँ, तुलसी के गमले में। अच्छा, सोचिएगा रविवार का दिन है, तुलसी माता की पूजा नहीं की जाती है, यानी तुलसी माता को जल नहीं चढ़ाया जाता है, पर दीपक आप लगा सकते हैं। तीसरा दीपक जो लगेगा वह लगेगा किसी भी नदी, तालाब, कुआं, बावड़ी जो भी पास पड़ती हो वहाँ पर लगा दीजिए। और नदी, तालाब, कुआं, बावड़ी नहीं है तो पीपल के वृक्ष के नीचे भी आप लगा सकते हैं। चौथा दीपक जो लगे शिवालय में लगाना है। जी हाँ, आपके घर के आसपास जो भी शिवालय हो बाबा के सम्मुख आपको प्रज्वलित कर देना है। और पांचवा जो दीपक लगेगा आपके घर के आंगन में जहां आप रंगोली बनाएंगे। जी हाँ, आपको रंगोली अवश्य बनाना है क्योंकि हम दीपावली के दिन रंगोली बनाते हैं, सेम वैसे ही आपको देव दीपावली के दिन भी रंगोली बनाना है और उस रंगोली के ऊपर एक दीपक आपको रखना है। देव दीपावली यानी देवताओं की दीपावली है, सारे देवी देवता एक साथ मिलकर दीपावली बनाते हैं। इस दिन यह उपाय करने से आपकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी, पैसों की तंगी दूर होगी। साथ में अगर आप किसी नए कार्य के लिए सोच रहे हो और सोच रहे हैं कि यह कार्य के लिए पैसे की आवश्यकता है तो वह कार्य भी इस साल आपका पूरा हो जाएगा। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी जी सदैव आपके घर में विराजमान रहेगी और प्रसन्न रहेगी। अवश्य कीजिएगा। दूसरा उपाय, दूसरा उपाय है मंगल विवाह के लिए। जी हाँ, गुरुजी ने कहा है उम्र 35 वर्ष, 40 वर्ष, 42 वर्ष हो गई है और रिश्ते आना ही बंद हो गए हैं, विवाह के योग नहीं है अगर, तो देव दीपावली के दिन मंगल विवाह के लिए, शुभ विवाह के लिए केवल एक बेलपत्री वाला यह उपाय करना है और आपका मंगल विवाह आने वाली देव दीपावली तक यानी गए साल तक, आने वाले साल तक संपन्न हो ही जाएगा। क्या करना है, आपको लेना है एक बेलपत्री और उस बेलपत्री को आपको महादेव की सबसे छोटी पुत्री माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करना है। जब माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करोगे, डंडी का भाग जहाँ से जल बह के जाता है उस दिशा में कर लेना। पत्ती महादेव की ओर होगी, चिकना भाग नीचे आएगा। बहुत सुंदर सा उपाय है मंगल विवाह के लिए। आप जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा उन्हें अवश्य बताइएगा कि वही उपाय कर सके और अपना मंगल विवाह संपन्न करा सके। तीसरा उपाय देखिए, तीसरा उपाय तो आपको अपने ही घर में करना है। जी हाँ, अपने ही घर में करना है। इस उपाय को आप 26 तारीख के दिन दोपहर के बाद कर सकते हैं और 27 तारीख को सुबह कर सकते हैं। क्या करना है देखिए, आपके घर में माँ लक्ष्मी जी तो रहेंगी, फोटो वगैरह रहता है, छोटी सी मूर्ति हो या फोटो हो होगा आपके घर में, या आपने देव अपने दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी जी का पाना वगैरह लगाया होगा, तो क्या करेंगे, एक पान के पत्ते के ऊपर, जी हाँ, एक पान के पत्ते के ऊपर थोड़ा सा शहद लगाकर आपको माँ लक्ष्मी जी को भोग लगाना है, यानी माँ लक्ष्मी जी को समर्पित करना है। या फिर गुरुजी ने कहा है आपको शिवालय जाकर, जी हाँ, शिवालय जाकर आपको महादेव को भी एक बेलपत्री के ऊपर शहद लगाकर, यानी किसी पत्ती के ऊपर शहद लगाकर समर्पित करना है। और पत्ती ना मिले तो एक फूल ले ले कोई सा भी जो महादेव पर चढ़ता हो, गुलाब का या गेंदे का, उस फूल के ऊपर भी शहद की एक बिंदी लगाकर महादेव को समर्पित कर दो। गुरुजी ने कहा है देवताओं में केवल महादेव और महालक्ष्मी दो ही, यानी देव मतलब शिव जी और लक्ष्मी माता, ये दो ही देव, देवी देवता ऐसे हैं जिनके नाम के आगे महा लगता है और दोनों को ही शहद बहुत अत्यधिक प्रिय होता है। तो आप जिस भी कामना से महादेव को समर्पित करोगे शहद और माँ लक्ष्मी को समर्पित करोगे, वह मनोकामना पूरी होगी ही होगी। साथ में माँ लक्ष्मी और महादेव का आशीर्वाद भी आपको मिलेगा। चौथा उपाय, यह उपाय सुबह करने वाला है, तो इस उपाय को आपको 27 नवंबर के दिन सोमवार के दिन करना है। जी हाँ, बहुत सुंदर सा उपाय है। कर्जा बढ़ चुका हो, या धन की कमी है, पैसों की तंगी है, यानी आपकी स्थिति, आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, बहुत समस्या आ रही है पैसों को लेकर, तो यह उपाय आपको घर पर ही करना है और सुबह के समय करना है, यानी आप दो बजे के पहले पहले सत्ताईस तारीख के दिन सोमवार के दिन इस उपाय को कीजिएगा। इस उपाय को करने से कुबेर का खजाना आपको मिल जाएगा। जी हाँ, आपको लेना है सात पुष्प। सात पुष्प ऐसे लेना जो महादेव को हम समर्पित कर सकते हैं, यानी कि गुलाब के ले ले या आप गेंदे के ले सकते हैं, जी हाँ, या कनेर के ले सकते हैं। आपको लेना है सात पुष्प और आपको लेना है सात दीपक। जी हाँ, कितने दीपक? सात दीपक घी के, लंबी बाती के। जी हाँ, क्या करेंगे, सबसे पहले आपको अपने ही घर के मटके परिंडे के पास, जी हाँ, मटके परिंडे के पास सात पुष्प समर्पित कर दीजिए एक एक करके। जी हाँ, और सात दीपक जो है अपने घर के ही मंदिर में सात दीपक प्रज्वलित कीजिए। कर दिए आपने? जी हाँ, कब करा इस उपाय को? सुबह किया है। सात दीपक प्रज्वलित कर दिए और सात पुष्प समर्पित किए मटके परिंडे के पास। जब दीपक ठंडे हो जाए, जी हाँ, जब दीपक ठंडे हो जाए उसके बाद उन सात पुष्पों को उठा लीजिए और उठाकर उन पुष्प को आपको आपको फिर क्या करना है, उन सातों पुष्प को लेकर या तो आप शिवालय जाकर शिवलिंग पर समर्पित करें, या फिर आंवला के वृक्ष के नीचे, या बेलपत्री के वृक्ष के नीचे, या फिर कोई नदी हो, कोई घाट हो, वहाँ जाकर समर्पित कर दे। सबसे अच्छा रहे कि आप शिवालय जाकर समर्पित कर दो सातों पुष्प को शिवलिंग के ऊपर। जब शिवलिंग पर समर्पित करोगे उसके बाद उन सातों पुष्पों में से केवल एक पुष्प, जी हाँ, केवल एक पुष्प आपको उठाकर अपनी झोली में, यानी अपनी झोली में, साड़ी पहन के गए तो साड़ी के पल्लू में, चुन्नी है तो चुन्नी में, या फिर आप कोई पुरुष कर रहे हैं तो अपनी जेब में उस एक पुष्प को उठाकर लेकर आ जाइए। घर लाकर उस पुष्प को सुरक्षित व्यवस्थित स्थान पर एक डब्बी में या किसी कपड़े में बांधकर रख लीजिए। जी हाँ, और उस पुष्प को रखते से आपको खुद को ऐसा लगेगा कि हमारे जीवन में पैसों की जो तंगी थी वह दूर होगी और हमारे धीरे धीरे कार्य, जो हमारे कार्य पैसों के कारण रुक रहे थे, रुके हुए थे, वह सब कार्य होना शुरुआत हो जाएंगे। तो बहुत सुंदर से उपाय जो आपको देव दीपावली के दिन करना है। तो यह कुछ विशेष उपाय है जो आपको 26 और 27 नवंबर के दिन करना है। अवश्य कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ और लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। shree shivay namastubhyam. हर हर महादेव।